हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको सेल साइकिल के बारे में बताया था। आज इस लेक्चर में उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लोज एंड open mitosis के बारे में, यानी कि क्लोज माइटोसिस और open mitosis क्या होता है, आज इस लेक्चर में इन सबको हम कवर करने वाले हैं। ठीक, तो प्रीवियस क्लास में आपने सेल साइकिल और सेल डिवीजन पढ़ा, जिसपे मैंने बताया कि अगर एक से दो सेल बनते हैं तो उसको हम लोग माइटोसिस कहते हैं, और एक से अगर चार सेल बन रहा है तो उसको हम लोग मियोसिस कहते हैं। लेकिन उसी में आपको एक टर्मिनोलॉजी और दे दी गई थी आपके सिलेबस में, क्लोज और open mitosis के बारे में आपको पढ़ना है। तो पहले हम लोग समझते हैं कि open mitosis क्या होता है, देन आपको closed mitosis एकदम आसानी से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो स्टूडेंट, अभी तक आपने किसी भी सेमेस्टर में या इंटर में या उससे किसी भी क्लास में, ठीक है, आपने माइटोसिस पढ़ा होगा। यानी कि अगर हम कहें कि अभी तक आपने जहाँ भी माइटोसिस पढ़ा होगा वो आपने open mitosis पढ़ा है। ठीक है, वो सब क्या है, open mitosis है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये होता है जो open mitosis होता है, ठीक, आप लोग माइटोसिस जब पढ़ते हैं तो आप लोग देखते हैं कि जो माइटोसिस होती है उसमें सबसे पहले कैरियोकाइनेसिस होती है, और उस कैरियोकाइनेसिस में चार स्टेजेस होती है, प्रोफेज, एनाफेज, टीलोफेज और मेटाफेज, यही होती है। सॉरी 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 एक बार फिर से पी एम ए टी, ठीक, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, ठीक, ये चार स्टेज होती है। ठीक है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, ये चार सब स्टेज आपने देखते हैं इसमें माइटोसिस में जो आप लोग पढ़ते हैं। ठीक, तो जो आप लोग देखते हैं कि जो प्रोफेज यानी कि माइटोसिस में जो फेजेस होते हैं वो चार होते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, और इसमें क्या होता है, कैरियोकाइनेसिस। ठीक है, तो जो इसका फर्स्ट फेज होता है वो क्या होता है, प्रोफेज, और लास्ट फेज क्या होता है, टीलोफेज। ठीक है, अगर देखें कैरियोकाइनेसिस का जो पहला फेज होता है वो प्रोफेज, और सबसे लास्ट फेज जो होता है वो क्या होता है, टीलोफेज होता है। जो प्रोफेज होता है आप लोग देखते हैं इसको हम लोग लार्जेस्ट फेज का नाम भी देते हैं। ठीक है, और ये जो प्रोफेज का पहला फेज होता है प्रोफेज, इसमें जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होते हैं, ठीक है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होते हैं वो सब क्या होते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं। ठीक, प्रोफेज से जो है कि क्रोमोसोम आपके क्या होते हैं, क्रोमोसोम कंडेंस होने लगते हैं। ठीक है, जो क्रोमोसोम होते हैं ऐसे ऐसे जो फैले होते हैं वो कंडेंस होने लगते हैं। ठीक, क्रोमेटिड बना लेते हैं, ठीक है, प्रोफेज में। लेकिन जब प्रोफेज के बाद मेटाफेज आता है और यहीं से न्यूक्लियर जो मेम्ब्रेन होते हैं वो डिसअपियर स्टार्ट होना चालू हो जाते हैं, ऐसे ऐसे डिसअपियर होना स्टार्ट चालू हो जाते हैं। लेकिन जैसे मेटाफेज आता है ये कम्प्लीटली डिसअपियर हो जाते हैं। प्रोफेज में इस जो है आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है ये कम्प्लीटली आपका क्या हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं। ठीक, एकदम से इसकी जो मेम्ब्रेन होती है वो डिसअपियर होते हैं और ये आपका जो क्रोमोसोम होता है ये कंडेंस होने लगता है, यानी कि मच कंडेंस हो जाता है। ठीक, और जो इस पे स्पिंडल फाइबर होते हैं, क्रोमोसोम होते हैं, स्पिंडल फाइबर के द्वारा इक्वेटर पे अरेंज हो जाते हैं। ठीक है, ये क्या होते हैं, ये आपके ऐसे होते हैं ना, तो ये आपके इक्वेटर पे अरेंज होने, मान लीजिए कि इस सेल के अंदर ये इक्वेटर पे ऐसे अरेंज होने लगते हैं स्पिंडल फाइबर के द्वारा। ठीक है, तो हुआ क्या, यहाँ पे जो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होते हैं वो डिसअपियर। जब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हुआ तो यहाँ पे जो क्रोमोसोम मटेरियल होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। ठीक, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा हम दिखाते भी हैं आपको, देखते हैं है कि नहीं। ठीक, जब आपको हम पढ़ाएंगे माइटोसिस के बारे में, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं इंटरफेज के बाद अर्ली प्रोफेज स्टार्ट हुआ, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ऐसे ऐसे डॉट डॉट करके बनाया गया है। ठीक है, ऐसे ऐसे, तो देखिए यहाँ पे डिसअपियर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे डिसअपियर हो रहे हैं। जब ये डिसअपियर होते हैं, ठीक है, तो आप देख रहे हैं केवल ये वाली बची हुई है, ठीक है, बाहर की जिसमें बनाया गया है, लेकिन उसके बाहर की जो लेयर है वो डिसअपियर हो गई है। ठीक है, वो डिसअपियर होने लगती है। ठीक, ये वाले पार्ट। तो जब ये डिसअपियर हो जाते हैं तो ये क्या हो जाते हैं, जो ये क्रोमोसोम मटेरियल आप लोग देख रहे हैं ये ओपन हो जाता है, कोई इस पर बाहर कोई आवरण नहीं दिखाई पड़ती, कोई लेयर नहीं दिखाई पड़ती, इसलिए हम इसको open mitosis का नाम देते हैं। कौन से माइटोसिस बोलते हैं इसको, open mitosis बोल देते हैं। तो मैंने बताया कि आपने अभी तक जितने भी माइटोसिस पढ़े हैं वो सब क्या है, open mitosis के एग्जाम्पल है। आप देखते हैं कि उसके न्यूक्लियर मेम्ब्रेन न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं, यानी कि वो जो आपका जेनेटिक मटेरियल या फिर आप कह सकते हैं जो सेंट्रोसो आपका क्रोमोसोम होता है वो क्या हो जाता है, वो उस पर कोई लेयर नहीं हो जाती है। ठीक है, डिसअपियर उस पर सारी लेयर हो जाती है। ठीक है, उस पर कोई मेम्ब्रेन नहीं होता, जिस कारण इसको कहते हैं हम लोग Close sorry open mitosis, ठीक है। यानी कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो डिसअपियर, तो जेनेटिक मटेरियल क्रोमोसोम क्या हो जाता है, खुला पड़ जाते हैं, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं हम लोग ओप-, open mitosis, ठीक। open mitosis क्या है समझ में आई। अब इसी के संदर्भ में आता है आपका क्लोज माइटोसिस, ठीक, closed mitosis. अब देखिए closed mitosis में क्या होता है, ठीक है। और हाँ, जितने भी प्लांट और एनिमल होते हैं यही क्लोज माइटोसिस में, close mitosis sorry open mitosis ज़्यादातर होते हैं। ज़्यादातर जो माइटोसिस होते हैं वो प्लांट और एनिमल के केस में देखा जाता है तो क्लोज माइटोसिस ही देखने को मिलता है, ठीक। दूसरा मैंने बताया कि closed mitosis, देखिए जो closed mitosis होता है ये केवल कुछ ऑर्गेनिज्म में होती है। कुछ ऑर्गेनिज्म में कहने का मतलब जैसे यूकैरियोट्स यूनिसेलुलर जो होते हैं, जैसे आपका ईस्ट, फंजाई ईस्ट है, सैक्रोमाइसिस या खमीर का नाम आप सुनते होंगे, खमीर, ठीक है, सैक्रोमाइसिस जिसको बोलते हैं, फंजाई ईस्ट, इन सब में क्या होता है, क्लोज माइटोसिस होता है, ठीक है। क्या होता है इस सब में, क्लोज माइटोसिस होता है, ठीक। स्लाइम मोल्ड आप लोग देखते हैं जो मिसोफाइटा का मेंबर है, इसमें भी क्या होता है, क्लोज माइटोसिस होते हैं, ठीक है। और ये कुछ है इसमें आप प्रिमिटिव फंजाई भी होते हैं, जिसको हम लोग प्रिमिटिव फंजाई भी बोल देते हैं, इन सब में क्या होता है, क्लोज माइटोसिस होता है। अब बात आती है जो क्लोज माइटोसिस होता है वो हो, कैसा होता है। देखिए क्लोज माइटोसिस में जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो डिसअपियर नहीं होती, वो नष्ट नहीं होता है। क्रोमोसोम डिवाइड करेगा, क्रोमोसोम क्या करेगा, डिवाइड करेगा, डिवाइड तो हो जाएगा, लेकिन उसमें स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन भी होगा, स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन भी होगा, क्रोमोसोम डिवाइड भी करेंगे, ठीक है, लेकिन जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है वो डिसअपियर नहीं होता, वो नष्ट नहीं होती, इसलिए इसको हम लोग क्लोज माइटोसिस का नाम देते हैं, ठीक। अब आइए थोड़ा सा हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझिए, अभी सारी बातें आपको समझ में आ जाएगी। मैंने बताया जो क्लोज माइटोसिस होता है, open mitosis होता है, उसमें जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती हैं, ठीक है, जैसे ये सेल है, सेल के अंदर क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है सेल के बाहर, तो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, क्या हो गया इसको, ठीक, जैसे ये सेल है, सेल में जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होते हैं, ठीक है, ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वो ऐसे डिसअपियर होने लगते हैं, डिसअपियर होने लगते हैं, और बीच में क्या होता है, मान लीजिए कि आपका ये क्रोमोसोम है, ठीक है, ये आपका क्रोमोसोम है, तो क्रोमोसोम जब ये डिसअपियर होने, अरे ठीक, फिर समझिए, जैसे सेल है, सेल के अंदर क्या ये क्रोमोसोम भरा हुआ है, क्रोमोसोम में ये जब डिसअपियर ऐसे ऐसे होने लगेंगे, ठीक है, ये धीरे धीरे प्रोफेज में डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाएंगे, मेटाफेज जाते जाते ये कम्प्लीटली डिसअपियर, ठीक है, ये कम्प्लीटली आपके डिसअपियर हो जाते हैं। तो बचता क्या है, केवल क्रोमोसोम बचता है, उस पर कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, वो पूरा डिसअपियर हो जाती है। ठीक, जब वो डिसअपियर हो जाते हैं, ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा, ठीक, ऐसे आपको देखने को मिलेगा open mitosis में। लेकिन जब फ्री फिर प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज की अवस्था जब आएगी, फिर ये क्या हो जाएंगे, रीअपियर हो जाते हैं। ठीक है, ये होता है आपको माइटोसिस पे, नॉर्मल माइटोसिस पे। ठीक, और जो आपका क्लोज माइटोसिस होता है, इसमें जो माइटोसिस होती है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, ठीक, वही लिखा है in close mitosis the nuclear membrane remain, nuclear membrane वैसे ही पड़ा रहता है, इंटैक्ट ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के ऊपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वैसे पड़ा रहता है, intact of chromosome migrate to opposite pole, लेकिन जो क्रोमोसोम होते हैं वो अपोजिट पोल पर चले जाएंगे, स्पिंडल का फाइबर बन जाएगा, न्यूक्लियस के साथ स्पिंडल का फाइबर स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन हो जाएगा, क्रोमोसोम वैसे रह जाएंगे, वो डिवाइड हो जाएंगे, लेकिन जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है वो डिसअपियर नहीं होता है, इसीलिए इसको कहते हैं क्लोज माइटोसिस। लेकिन उसमें क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाता है और इसको हम लोग ओपन कर देते हैं। ठीक, एग्जाम्पल देखिए, some unicellular eukaryote such as yeast, slime mould etc are the close mitosis in yeast cell is represented as below. Yeast cell में किस प्रकार से क्लोज माइटोसिस होता है उसको यहाँ पे दिखाया गया है। ये देखिए एक ईस्ट का सेल है, ठीक है, ईस्ट सेल में क्या हुआ, आउटग्रोथ होने लगी, ठीक है, जो यहाँ पे इसका मेम्ब्रेन है, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, वो इसमें आउटग्रोथ हुआ, ठीक है, और बीच में क्या है, बीच में है आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बीच में है, इसके बाहर एक आउटग्रोथ हुआ। जब आउटग्रोथ हुआ तो क्या हुआ, इसमें जो न्यूक्लियस था इसमें चला गया, ठीक है, इसका जो स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम था इसमें चला गया। उसके बाद ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन था इसमें भी आउटग्रोथ हुआ, ठीक है, सेल पहले आउटग्रोथ की, फिर इसका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी आउटग्रोथ कर गया। लेकिन देखा आपने क्या पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर नहीं हुआ, अगर डिसअपियर हो जाता तो ये Mitosis Open mitosis हो जाता। देखिए स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, स्पिंडल फाइबर अपर अपोजिट पोल पे चले गए, इक्वेटर पे चले गए। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे दो डाटर सेल बन गए, लेकिन जो ये दो डाटर सेल बना इसमें ये छोटा ये बड़ा है, तो यहाँ पे हमने छोटा बड़ा का थोड़ा सा देखिए आप बनाए हैं, अगर देखा जाए ये इतना बड़ा है, ठीक है, इतना, ये इतना बड़ा है, तो ये बड़ा होता है, ये छोटा होता है, ठीक है। ये छोटा क्योंकि आउटग्रोथ से बड़ा है, छोटा थोड़ा होता है, ठीक है। ये आगे चल के ये बड़ा हो जाएगा जब अपना और ये जब इस साइज में ग्रोथ होगा तो ये बड़ा हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहीं डिसअपियर नहीं होता है, इसलिए इसको क्लोज माइटोसिस कहते हैं। दूसरी आती है आपकी open mitosis. In open mitosis nuclear membrane break down in prophase. Prophase में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं। देन आपका जब टीलोफेज आता है, prophase ana prophase metaphase anaphase telophase, telophase में फिर से रीअपियर हो जाते हैं, क्रोमोसोम सेपरेट हो जाते हैं, फिर वो रीअपियर हो जाता है, ठीक। Most of the most of the animal and plant cell, plant cell में लगभग जो प्लांट सेल होते हैं और जो एनिमल सेल होते हैं ज़्यादातर उन सभी में ये open mitosis देखने को ही मिलता है, ठीक। तो open mitosis को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे, ठीक। हमने सोचा था कि आपने माइटोसिस पढ़ा होगा, ठीक है, आपके प्लेलिस्ट में माइटोसिस ऐड कर दिया गया है, आप लोग उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक। लेकिन जो हम ये माइटोसिस बताएंगे ये हम प्लांट के केस से बताएंगे, जो अपने बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा होगा जूलॉजी के प्लेलिस्ट में, और इस प्लेलिस्ट में भी ऐड कर दिया गया है, वो एनिमल के केस में बताया गया है, ठीक है। लेकिन लगभग 95 या मान लीजिए कि 90% जो चीज़ें हैं वो सेम है, ठीक। केवल 10% चीज़ें दूसरे से डिसिमिलर हुई है, थोड़ी चीज़ें वहाँ पे अलग तरीके से देखने को मिलती है, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये पूरा था आपका क्लोज और open mitosis के बारे में। तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ क्लोज और open mitosis का, ठीक। आइए नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग समझेंगे माइटोसिस के बारे में। जो ये माइटोसिस पढ़ेंगे ना, ये open mitosis ही होगा, ठीक है, ये वाला ही होगा, open mitosis के बारे में ही होगा ये, ठीक। अगर आपसे कोई open mitosis पूछता है तो जो आपने नॉर्मली अभी तक पढ़ा है वो आप लोग बताएंगे। अगर क्लोज पूछता है तो आप लोग इसकी एग्जाम्पल दे सकते हैं। अगर आपसे कोई डिफरेंस पूछे ओपन और क्लोज माइटोसिस में क्या डिफरेंट है, तो आप लोग यही बताइएगा कि जो open mitosis होता है उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाता है, लेकिन क्लोज माइटोसिस में डिसअपियर नहीं होता, इसलिए इसको क्लोज माइटोसिस। उसमें क्या होता है, open mitosis में डिसअपियर हो जाता है, डिसअपियर होने के बाद जो उसके क्रोमोसोम होते हैं वो ओपन हो जाती है, ठीक है, उस पर कोई आवरण देखने को नहीं मिलता, केवल सेल की मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी कि न्यूक्लियस का मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाता है, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं close mitosis, sorry open mitosis, ठीक।
अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में माइटोसिस के साथ, ठीक, माइटोसिस के साथ मिलते हैं। तो हमारी जो अगली क्लास होगी माइटोसिस की, वो थोड़ी लंबी क्लास होगी। तो क्लास माइटोसिस की और मियोसिस की, एक लेक्चर में हम पूरा माइटोसिस और नेक्स्ट लेक्चर में पूरा मियोसिस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। वो दो लेक्चर आपकी थोड़ी सी लंबी होगी, तो आप लोग थोड़ा सा तैयार रहिएगा। और हाँ, मैंने प्लेलिस्ट में जो वीडियो ऐड कर दी गई, आप उसको अगर देख लेते हैं तो हमको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सारी बातों को ईजिली समझ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में नए क्लास के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे, ठीक।
आप मिलते रहे।